Hello and welcome to online Adda for study for learning. दोस्तों स्वागत है आप सभी का। इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं कई बड़ी और लेटेस्ट अपडेट के बारे में जो कि संबंधित है प्राथमिक से 22 लाख छात्रों के नामांकन रद्द के बारे में। मैच के समय लगी ड्यूटी से शिक्षकों के अंदर नाराजगी है, ये सरकारी शिक्षकों की बात की जा रही है। और UPPSC से दो बड़ी भर्ती जिनके आवेदन आप सभी के लिए यहाँ पे जो जानकारी है वो दे दी गई है। डिटेल में हम बात करें उससे पहले चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लें और वीडियो को लाइक कर दें, जिससे कि आपको रियल ऑथेंटिक जानकारी सबसे पहले मिलती रहे। वर्तमान में सरकारी स्कूलों के अंदर नामांकन रद्द करने की प्रक्रिया लगातार जारी है, यानी कि पहले तो जोर दे देकर नामांकन करवाए जाते हैं और जब नामांकन हो जाते हैं तो उसके बाद में स्कूलों के माध्यम से रद्द कर दिए जाते हैं। वजह क्या होती है कि पहले तो घर घर जाकर टीचर्स के ऊपर दबाव बनाया जाता है कि भाई ज़्यादा से ज़्यादा एडमिशन करवाओ। जब वो किसी को भी पकड़ करके एडमिशन करवा देते हैं, बाद में वो छात्र विद्यालय नहीं आते तो उनके नामांकन को रद्द करना पड़ता है। इससे कहीं ना कहीं शिक्षक और छात्र अनुपात पूरे तरीके से गड़बड़ हो जाता है, क्योंकि पहले 22 लाख छात्रों के आधार पर टीचर्स की आवश्यकता थी, लेकिन जब 22 लाख छात्रों के एडमिशन ही रद्द हो गए तो इन टीचर्स की अब कोई आवश्यकता नहीं होगी, यानी कि टीचर सरप्लस हो जाते हैं। इसी को लेकर जानकारी आपके पड़ोसी राज्य बिहार के माध्यम से दी गई है। अब बिहार की जानकारी मैं क्यों दे रहा हूं वो आप सभी जानते हैं, क्योंकि बिहार में वर्तमान में बम्पर शिक्षक भर्ती आ रही हैं और सभी राज्यों के अभ्यर्थी आवेदन कर सकते हैं। तो यहाँ पे भी शिक्षक भर्ती पे आपकी निगाहें होनी चाहिए और मेरे पास दोनों ही राज्यों के अभ्यर्थी बराबर संख्या में हैं। लिखा हुआ है कि कक्षा एक से बारह तक के इक्कीस लाख नब्बे हज़ार छात्रों के नामांकन को रद्द कर दिया गया है। पटना बिहार से जानकारी आप सभी के लिए प्रेषित की गई है। तो ऐसे में इतने छात्रों का नामांकन रद्द हो जाने से निश्चित तौर पर बड़ी संख्या में जो टीचर्स के पद हैं वो खत्म हो जाते हैं। इसी तरीके से दूसरी अपडेट देखने के लिए मिलती है बिहार से, और वो अपडेट आप सभी के लिए ये है कि हाल ही में एक लाख सत्तर हज़ार पदों पर जो शिक्षक भर्ती परीक्षा करवाई गई थी उसके संबंध में आप लोग आज से अपने जो अंक हैं वो देख सकेंगे। राज्य में एक लाख सत्तर हज़ार अध्यापक भर्ती परीक्षा में शामिल अभ्यर्थी शुक्रवार से परीक्षा में प्राप्त अंकों को देख सकेंगे। ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर आप लोग अपने अपने नंबर चेक कर सकते हैं। बड़ी अपडेट है UPPSC के माध्यम से। UPPSC के माध्यम से दो बड़ी भर्तियों की आवेदन की तारीखें बढ़ा दी गई हैं और 2 नवंबर तक आप इनके लिए आवेदन कर सकते हैं। और ये भर्ती कौन सी है उसके बारे में यह जानकारी आप सभी के पास लिखी हुई है, नीचे जाकर ऑफिशियल वेबसाइट पर चेक भी कर सकते हैं। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने अपर निजी सचिव परीक्षा 2023 सीधी भर्ती के लिए 2023 की जो आवेदन की तारीख है उसको बढ़ा दिया गया है। इसी के साथ एक और भर्ती, लेकिन वहीं दूसरी तरफ बात कर ली जाए मैच के समय परीक्षा ड्यूटी लगाने पर नाराज कर्मचारी, यानी कि मैच के समय पर परीक्षा की ड्यूटी लगा देने से नाराजगी देखने के लिए मिली है। असल में आप जानते हैं कि उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की पीईटी परीक्षा होने वाली है 29 तारीख को, और उनतीस उनतीस तारीख को ही भारत बनाम इंग्लैंड का मैच आपको देखने के लिए मिलेगा।
ऐसे में यहाँ पर छात्रों में नाराज़गी है, माफ़ कीजिए, जो कर्मचारी हैं उनके अंदर नाराज़गी है। साथ ही बात कर ली जाए जीआईसी प्रवक्ता को लेकर राजकीय इंटर कॉलेज में चयनित प्रधानाध्यापक को 30 को मिलेगी तैनाती, यानी कि जीआईसी प्रवक्ता के ऐसे जो छात्र हाल ही में UPPSC के माध्यम से चयनित किए गए थे लगभग 30, उनको यहाँ पे जो तैनाती दी जाएगी वो 30 तारीख तक दे दी जाएगी। इसी तरीके से पीईटी परीक्षा को लेकर भी लिखा हुआ है, जिले के चौबीस चौवन केंद्रों पर देखने के लिए मिलेगी पीईटी परीक्षा। फिलहाल ये थी आज की कुछ बड़ी और लेटेस्ट अपडेट। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। Thank you for watching this video.